क्या आप चश्मा छुड़ाना चाहते हैं? आपके बच्चे के चश्मा लगा हुआ है या आप ऑफिस वर्क करते हैं, आपको चश्मा लगा हुआ है? तो दोस्तों, ayurveda में बहुत अच्छा नुस्खा हम तैयार करते हैं जो हर तरह का चश्मा छुड़ाने में माहिर है और इतनी ताकत रखता है कि आपकी आंखों की रोशनी दोबारा बढ़ा सकता है और आपको चश्मा लगाने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। तो दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं, बिल्कुल सही सुन रहे हैं। ये जो नुस्खा है आंखों का चश्मा है, सदा के लिए छुड़वा देता है। अगर आपके बच्चे की ज़्यादा पढ़ाई करने से आंखों का चश्मा लगा है या मोबाइल चलाने से, टीवी देखने से, या आप ऑफिस में लैपटॉप पे, कंप्यूटर पे वर्क करते हैं तो आपको आंखों पे चश्मा लग गया है, या आपकी नज़र कमज़ोर है, या आपकी आंखों का नंबर बढ़ता ही जा रहा है, किसी भी कारण से आपकी आंखों का नंबर बढ़ता ही जा रहा है और आपको चश्मा लगाने की ज़रूरत रहती है। कई लोगों को मोटे-मोटे चश्मे चढ़ जाते हैं और चश्मे के बगैर वो कोई भी काम नहीं कर पाते। तो दोस्तों, उन लोगों के लिए खुशखबरी है, ayurveda में बहुत ताकत है कि आपकी आंखों की रोशनी दोबारा बढ़ा सकता है, आपकी जो चश्मा लगाने की आदत है छूट सकती है। तो दोस्तों, हम बात करते हैं अपने फार्मूले की, जिससे आपकी आंखों का चश्मा सदा के लिए छूट जाएगा। मैं आपको फार्मूला बनाना बताऊंगा। अगर आप नहीं बना सकते तो हमारे पास बना बनाया रहता है, तो आप किसी भी समय ऑर्डर करके हमारे से कोरियर द्वारा भी मंगवा सकते हैं। और अगर घर पे बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैं नुस्खा बता रहा हूँ। दोस्तों, आप नोट कीजिएगा एक एक चीज़ को। तो अब मैं नुस्खा बता रहा हूँ। इसमें बादाम गिरी 50 ग्राम, अच्छे वाले बादाम लेने हैं। जो आजकल मार्केट में आते हैं वो अफ्रीकन होते हैं ज़्यादातर, तो आप गुरबंदी बादाम ले लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट के लिए। थोड़े महंगे होते हैं, तो बादाम गिरी ले लो 50 ग्राम। खसखस दाना, जिसको पॉपी सीड भी बोला जाता है, पोस्त के बीज होते हैं 50 ग्राम। कद्दू के बीज आपने ग्रीन वाला लेना है, तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ वो कैसे होते हैं। तो दोस्तों, ये कद्दू के बीज है, ग्रीन वाले लेने हैं आपने, ये अच्छे होते हैं। कद्दू के बीज आपने 50 ग्राम लेने हैं। छोटी इलायची आपने 50 ग्राम लेनी है। नाग केसर ये भी 50 ग्राम लेना है। इसमें सफ़ेद मिर्च जो होती है, इसको भूरी मिर्च भी बोला जाता है, काली मिर्च के आकार की होती है, लेकिन इसका रंग जो होता है सफ़ेद होता है, इसको भूरी मिर्च के नाम से भी जानते हैं। और वो 25 ग्राम डालनी है। अखरोट की गिरी इसमें 50 ग्राम डालनी है। इसमें मिश्री आपने 100 ग्राम डालनी है। सभी चीज़ों को आपने पीस कर अच्छी तरह से इस तरह से दरदरा कर लेना है। जब ये हो जाए तो उसके बाद इसमें मोती पिष्टी 5 ग्राम, परवाल पिष्टी आपने 25 ग्राम डालनी है।
सबको अच्छी तरह से आपने ऐसे खरल करके रख लेना है। सुबह शाम इसका एक चम्मच पाउडर पानी या दूध के साथ आप ले सकते हैं। तो दोस्तों, कुछ महीने इसका सेवन करने से किसी भी तरह का कितना भी नंबर आपको आंखों का लगा हुआ चश्मे का तो सदा के लिए छूट जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन का बटन दबा लें। दोस्तों, मेरी और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल पर बने रहें। बहुत अच्छी अच्छी वीडियो हम चैनल पर अपलोड करने वाले हैं। आप दूसरे दोस्तों के साथ भी हमारी वीडियो शेयर करें अगर आपको अच्छी लगती है तो। तो दोस्तों, चैनल पर बने रहने के लिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगली वीडियो में मिलते हैं। Thank you.